Hello everyone, welcome to KV teachers guild. So बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे आठवीं कक्षा संस्कृत का एक पेपर। ये द्वितीय आवधिक परीक्षा का पेपर है, सत्र 2022-23 का। तो पहले है खंड का, जिसमें एक अपठित गद्यांश आपको दिया है। अधोलिखितम, नीचे लिखे गद्यांशम पठित्वा, गद्यांश को पढ़कर प्रश्ना नाम उत्तराणि लिखत, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एकस्मिन् नगरे द्वे मित्रे वसतः स्म, एक नगर में दो मित्र रहते थे। एकस्य नाम सोमेशः आसीत्, एक का नाम सोमेश था। अन्यस्य च धनेश, और अन्य का दूसरे का धनेश। सोमेशः विद्याम इच्छति स्म, सोमेश की इच्छा थी विद्या पाने की। धनेश च प्रभूतम धनम, और धनेश को चाहिए था धन। एकदा मित्र द्वयम विदेशम आगच्छत, एक बार दोनों मित्र विदेश आ गए। तत्र सोमेश परिश्रमेण अध्ययनम कृत्वा, वहाँ पर सोमेश ने परिश्रम से अध्ययन किया, विद्याम प्राप्तवान और विद्या प्राप्त की। धनेश धनम अर्जितवान, धन, धनेश ने धन अर्जित किया। परम सोमेश विद्या अर्जितवान, लेकिन सोमेश ने विद्या को अर्जित किया। ओके, प्रश्न देखते हैं, एक पद में उत्तर लिखना है। कहा विद्याम इच्छति स्म, किसकी इच्छा थी विद्या प्राप्त करने की? विद्या की इच्छा किसको थी? सोमेश को। सो एक शब्द में लिखना है सोमेशः। दूसरा प्रश्न है, धनम क इच्छति इसमें, धन की इच्छा किसको थी? धनेश को, धनेशः। आगे है धनेश है किम अर्जितवान, धनेश ने क्या अर्जित किया? ये पूरा आप लिखेंगे, नहीं पूरा नहीं लिखना है, एक पद में ही उत्तर देना है। धनम, धनेश ने धन अर्जित किया। विद्याम कहा अर्जितवान, विद्या को किसने अर्जित किया? सोमेशः। नेक्स्ट है सोमेश किम कृत्वा विद्याम प्राप्तवान, सोमेश ने क्या करके विद्या को प्राप्त किया? सो सोमेश परिश्रमेण अध्ययनम कृत्वा, परिश्रम किया उसने, अध्ययन किया और तब विद्या को प्राप्त किया। ये पूर्ण वाक्य में लिखना है। आगे है निर्देश के अनुसार उत्तर देना है। एकस्मिन नगरे, एक नगर में, यहाँ पर विशेष्य पद किम, विशेष्य पद क्या है? विशेष्य जिसकी विशेषता बताई जाती है, नगरे। आगे है अन्यस्य, दूसरा इति पदस्य समानार्थक पदम किम, इस पद का समानार्थक पद क्या है? परस्य। आगे है खंड का रचनात्मक लेखन। पदानाम प्रयोगम कृत्वा, इन शब्दों का प्रयोग करके संस्कृत भाषायाम वाक्यानि रचयत, संस्कृत भाषा में वाक्यों की रचना करिए। पहला शब्द है महिला, महिलाएं, सुत्ताः सहा महिला, वो सब महिलाएं हैं। विद्यालयम मम विद्यालयम नाम, मेरे विद्यालय का नाम KENDRIYA विद्यालय अस्ति। मेरे विद्यालय का नाम KENDRIYA VIDYALAYA है। नेक्स्ट है कृषि कार्यम। सो कृषकः कृषि कार्यम कुर्वन्ति। कृषि का मतलब किसान। कृषि कार्यम कुर्वन्ति। ओके, नेक्स्ट है संसार सागरः। ये पाठ का नाम है, नाम में शब्द आया है और पाठ में आपको दिया गया है तड़ागः, यानी कि जो सरोवर है, तालाब है। संसार सागरः कथ्यन्ते, उन्हें संसार का सागर कहते हैं, कथ्यन्ते। नेक्स्ट है चत्वारि मतलब चार। सो एकदा, ये भी पाठ के नाम से ही है शब्द। एकदा एकस्मिन वने, एकस्मिन वने, एक बार एक वन में चत्वारि मित्राणि, मित्राणि निवसन्ति स्मः। एक बार एक वन में चार मित्र रहते थे। नेक्स्ट है प्रदेशा। सो जयपुर, जयपुरम राजस्थान प्रदेशः राजधानी अस्ति। अस्ति। किसी दूसरे और प्रदेश का, स्टेट का नाम भी आप लिख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट। नेक्स्ट है चित्रम दृष्ट्वा, चित्र को देखकर संस्कृत भाषायां पंच वाक्यानि रचयत। संस्कृत भाषा में पांच वाक्यों की रचना करिए। ये पिक्चर है, बस है, ड्राइवर है, इसमें बच्चे हैं जो छाता लेकर खड़े हुए हैं। शब्द है धारयंती धारण करना, बालः बालक, वसयानम बस, छत्रम छाता, ते वे सब, आरोहंती चढ़ना एंड वर्षायाम वर्षा। सो बालः नंबर वन, बाला वर्षायाम छत्रम धारयन्ति, बालकों ने बारिश में, अ, छाते को धारण किया हुआ है। ते वसयानम, वो बस को आरोहंती, बस में चढ़ रहे हैं। Then, अ, वस यानस्य, बस में एकः चालकः अस्ति, एक चालक भी है, बस को चलाने वाला भी है। बालाः प्रसन्नाः सन्ति, बालक खुश हैं। और बालकः विद्यालयं गच्छामि, क्योंकि ये सभी शब्द हम कर चुके हैं इस्तेमाल। सो बस में अगर जा रहे हैं विद्यालय ही जा रहे होंगे या फिर वहाँ से आ रहे होंगे, विद्यालयं गच्छामि। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है खंड ग। अभी व्याकरण के कुछ क्वेश्चंस हैं। रेखांकित पदानि आधृत प्रश्न निर्माणम कुरुत। रेखांकित पद को हटाकर प्रश्नों का निर्माण आपको करना है। ये जो विभक्ति यहाँ पर लगी है वही आपके जो प्रश्न वाला शब्द आप लिखेंगे उसमें भी लगेगी, और ये सभी आपके बुक के ही है। सुरक्षा प्रबंधस्य दायित्वं गजधरः निभालयन्ति स्म। सो सुरक्षा प्रबंधस्य को हटाना है, इसकी जगह आएगा कस्य। कस्य दायित्वं, किसका दायित्व था? गजाधरः निभालयन्ति स्म। तेषां स्वामिनः असमर्थाः सन्ति, तो तेषां की जगह हम लिखेंगे केषां। गजधरः सुंदरः शब्द शब्द है अस्ति। सो कः सुंदरः शब्द अस्ति, कौन सुंदर शब्द है, इसको चेंज कर देंगे। बाकी पूरा सेंटेंस भी लिखना है आपको। दायित्वम, और इसमें भी स्वामिनः सुन, कः सुंदरः शब्दः अस्ति, and then question mark. Okay, next. वयं स्वदेशस्य राज्यानां विषये ज्ञायु ज्ञातुम् इच्छामहे। हम अपने देश के बारे में जानने के इच्छुक हैं। सो स्वदेशस्य, उसमें क्या आएगा? कस्य। यहाँ पर लास्ट में स्या है तो कस्य, तेषाम, केशाम, गजधरः, कः, स्वदेशस्य, कस्य। प्रदेशन अस्मिन् हस्तशिल्पानां बाहुल्यं वर्तते। सो हस्तशिल्पानां की जगह आएगा केशाम, बाकी as it is. Okay, next. Next, तद्भव पदानां कृते संस्कृत पदानि लिखत। ये आपको हिंदी के शब्द दिए हैं, इनकी जगह संस्कृत के शब्द लिखने हैं। जैसे सात को इंग्लिश, हिंदी सॉरी संस्कृत में कहते हैं सप्त, तो बहन को क्या कहते हैं? भगिनी। संगठन, संघटना, बांस, वंश, आज, अद्य, खेत, क्षेत्र। नेक्स्ट, विभिन्न प्रकृति पदम चिनुत, जो अलग प्रकृति का पद है उसको चुनना है। गच्छति, पठति, धावति, आहसत, क्रीडति, सभी में ती लगा हुआ है, लिट लकार है, इसमें आहसत है तो ये अलग होगा इसमें। छात्र है, सेवक है, शिक्षक, लेखिका, क्रीडक है, तो लेखिका।
पत्रम मित्रम आम्रह नक्षत्रम, आम्रह अलग है, माँ लगा है सब में। व्याघ्र भल्लूक है गज है कपोत है सिंह है, तो इसमें वैसे सभी है लेकिन व्याघ्र, भल्लू, गज, सिंह, शेर, हाथी ये सभी जानवर है, जबकि कपोत है मतलब कबूतर ये एक पक्षी है, इसलिए ये अलग है। पृथ्वी, वसुंधरा, धारित्री, यानम, वसुधा, तो ये सभी धरती के पर्यायवाची शब्द हैं, यानम इनमें अलग होगा। नेक्स्ट, शुद्ध वाक्य नाम, जो शुद्ध सही वाक्य है उनके सामने आपको आम लिखना है, अशुद्ध जो है उनके सामने ना लिखना है, सही या गलत। अभिवादनशीलस्य किमपि न वर्धते, जो अभिवादन करते हैं, सभी को झुककर प्रणाम करते हैं, वो कभी भी नहीं बढ़ते, ये रॉन्ग है, सो ना। वो नित्य ही उनमें वृद्धि होती है। माता माता पितरो नृणाम संभवे कष्टम सहते, माता पिता हमेशा ही बच्चों के लिए कष्ट सहते हैं, ये सही है, आम। आत्मवंशम तु सर्वमेव दुखम अस्ति, जो आत्म खुद के वश में होते हैं वो हमेशा ही दुख पाते हैं, ये भी रॉन्ग है। जो दूसरों के वश में होते हैं वो हमेशा दुख पाते हैं, न। येन पितरौ आचार्य च संतुष्टः तस्य सर्वं तपः समाप्यते, जो माता पिता आचार्य को संतुष्ट करते हैं उनके सभी तप समाप्त हो जाते हैं, सही स्टेटमेंट है। मनुष्य सदैव मनः पूतम सम आचरित, मनुष्य को हमेशा मन को पवित्र करने वाले शब्दों का ही आचरण करना चाहिए, ऐसा ही व्यवहार का आचरण करना चाहिए, ये भी सही है, आम। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है विशेषण और विशेष्य पद को मिलाना है। अयम प्रदेशे संस्कृति विशिष्टायाम, संस्कृति विशिष्टायाम भारत भूमि महत्व आधायिनी संस्कृति प्राचीन इतिहास एक है समवाय है, इनको आमने सामने आप नीचे लिख देंगे। अब है पठित अवबोधनम। अधोलिखितं गद्यांशं पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, नीचे लिखे गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आम, हाँ, प्रदेशे अस्मिन् हस्तशिल्पानां बाहुल्य वर्तते, इस प्रदेश में हस्तशिल्पों की बहुतायत है। आव वस्त्र आभूषणेभ्य, यहाँ पर वस्त्र आभूषण, गृह निर्माण पर्यंत पर्यंतम प्रायः वंश वृक्ष निर्म निर्मितानां वस्तूनाम उपयोगः क्रिय क्रियते। यहाँ पर वस्त्र आभूषण से लेकर घर के निर्माण तक करने में प्रायः वंश अर्थात बांस, बांस के पेड़ों से निर्मित बनी हुई वस्तुओं का उपयोग किया जाता है। यतो ही अत्र वंश वृक्षाणाम प्राचुर्यम विद्यते, इसलिए यहाँ पर बांस के पेड़ बहुत ज़्यादा है। सांप्रतम वंश उद्योगे अयम अंतर्राष्ट्रीय ख्यातिम अवाप्तो अस्ति, और यहाँ का जो बांस का उद्योग है उसको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति मिली है।
मतलब इंटरनेशनल लेवल पर वो फेमस है। एक पद में उत्तर देना है। प्रदेशे अस, अस्मिन् केशाम बाहुल्यम वर्तते, किसकी बाहुल्यता है यहाँ पर? हस्तशिल्पानाम, ये वर्ड आप लिखेंगे। नेक्स्ट है अत्र केशाम प्राचुर्यम विद्यते, यहाँ पर किसकी आ, कौन सी चीज़ बहुत ज़्यादा मिलती है? वंश वृक्ष। पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है। अत्र केशाम वस्तूनाम उपयोग है क्रियते, यहाँ पर किन वस्तुओं के लिए किन वस्तुओं का उपयोग किया जाता है? यहाँ पर बांस की बनी हुई वंश वृक्ष निर्मितानाम वस्तूनाम उपयोग है क्रियते, बांस की बनी वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है। इसमें निर्देशानुसार उत्तर देने हैं। प्रदेशे अस्मिन् इति पदस्य संधि विच्छेदम कुरुत, तो प्रदेशे और अस्मिन्, प्रदेशे अस्मिन्। पठितम श्लोकम पठित्वा, ये एक पठित श्लोक है आपकी पाठ्य पुस्तक का ही, इसको पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। अभिवादनशीलस्य नित्यम वृद्धोपसेविनः, अभिवादन करने वाला, सबको प्रणाम करने वाला और नित्य ही बूढ़े लोगों की सेवा करने वाला, चत्वारि तस्य वर्धन्ते, उसमें ये चारों चीज़ें, चीज़ों का विकास होता है, आयु, विद्या, यश और बल। ओके, अभी प्रश्न है, एक पद में उत्तर देना है। चत्वारि कस्य वर्धते, चारों चीज़ें किसमें किसमें वृद्धि होती है? सो अभिवादनशीलस्य नित्यम वृद्धोपसेविनः, I think ये पूरा ही आएगा इसमें। नेक्स्ट है अभिवादनशीलस्य कानी वर्धते, अभिवादनशील जो व्यक्ति होते हैं उसमें किस चीज़ की वृद्धि होती है? आयुर्विद्या यशोबलम। नेक्स्ट है वृद्धोपसेविनः कानी चत्वारि वर्धन्ते, जो दूसरे लोगों की सेवा करते हैं, बूढ़े लोगों की, उसमें कौन सी चारों चीज़ें बढ़ती है? तो यही होंगी दोबारा से, आयुर्विद्या यशोबलम। Okay, so that's all students, ये था कक्षा आठ संस्कृत का एक question paper. Thank you so much for watching.